नमस्कार साथियों, कल्याणी आईएएस अकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत है। पिछले Lectures में हमने उद्यानिकी, पशुपालन, मुर्गी पालन, डेयरी एवं मत्स्य पालन के मुद्दे एवं चुनौतियों को बहुत अच्छे से पढ़ा एवं समझा था। इस लेक्चर में हम कृषि उत्पादन, परिवहन, भंडारण एवं विपणन से संबंधित समस्याएँ एवं चुनौतियों को पढ़ेंगे एवं समझेंगे। तो शुरू करते हैं कृषि उत्पादन से संबंधित समस्याएँ एवं चुनौतियाँ। देखिए, यूनिट एक में हमने कृषि टॉपिक को बहुत ही अच्छे से पढ़ा एवं समझा था, राइट। हमने कृषि की विशेषताएँ, भारत में कृषि का स्वरूप, कृषि की विशेषताएँ, कृषि की चुनौतियाँ तथा निम्न उत्पादन के कारणों को बहुत अच्छे से पढ़ा था। इसके साथ साथ कृषि उत्पादन वृद्धि हेतु किए गए सुधारों को भी बहुत विस्तृत तरीके से देखा था। इसलिए कृषि उत्पादन से संबंधित जितनी भी समस्याएँ हैं या चुनौतियाँ हैं, हमने उनको भले ही राष्ट्रीय स्तर पर पढ़ा था, लेकिन वही की वही समस्याएँ, चुनौतियाँ, कृषि का स्वरूप, कृषि की प्रकृति, निम्न उत्पादन के कारण एवं कृषि उत्पादन वृद्धि हेतु किए गए सुधार भी क्या है, लगभग लगभग समान है। इसीलिए आप उन दो Lectures को, लेक्चर नंबर शायद चौथा या पांचवा होगा, आप बहुत अच्छे से देखें और इसे वहीं से तैयार कर लें, राइट। अब हम कृषि विपणन से संबंधित समस्याएँ एवं चुनौतियों को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो देखिए, जब किसान कृषि करते हैं तो कृषि के बाद में जो उनकी उत्पादन होता है, तो उत्पादन के पश्चात भी कई समस्याएँ होती हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि किसान जो भी कृषि उपज तैयार करता है उसे उचित मूल्य पर बेचने की क्या होती है, सबसे बड़ी चुनौती होती है। अगर उचित मूल्य नहीं मिलेगा तो जाहिर सी बात है किसान ने जो निवेश किया है वह भी जो है वो नहीं निकल पाएगा। दूसरी चीज़ ये है कि अगर किसान अपनी फसल को बेचने के लिए बड़े शहरों को जाता है तो उसके पास में परिवहन की जो है वो व्यवस्थाएँ नहीं होती हैं, राइट। तीसरी चीज़, अगर वह फसल का भंडारण करना चाहता है तो उसके पास में उचित भंडारण की जो है वो व्यवस्थाएँ भी नहीं होती हैं, राइट। इसके साथ ही जब वह खेती करता है तो कई बार वो क्या करता है, ऋण ले लेता है। तो ऋण की वजह से जो स्थानीय साहूकार होते हैं, राइट, या बिचौलिए होते हैं, वो बहुत ही कम दाम पर उससे फसल को या कृषि उपज को क्या करते हैं, खरीद लेते हैं, कुल मिलाकर ये है कि किसान कृषि में निवेश करने से लेकर जी तोड़ तीन चार महीने बहुत ही अधिक मेहनत करता है और जब उसकी फसल तैयार हो जाती है तो वह औने पौने दाम पर या तो गांव के जो जमींदार होते हैं, बिचौलिए होते हैं, उनको ही दे देता है, या फिर कुल मिलाकर ऐसी व्यवस्था होती है कि उसको उचित मूल्य नहीं मिल पाता है, जिससे जो है किसान को अपनी जितनी भी कृषि उपज होती है उसका उचित मूल्य नहीं मिल पाने के कारण उसको लाभ नहीं हो पाता है या उसकी जो इनकम है वो बहुत ही कम होती है। इसीलिए अगर कृषि खेती में अगर लाभ चाहिए तो उसके लिए भी विपणन मतलब मार्केटिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे आप टीवी में कोई भी कंपनी है, भाई वर्तमान समय में आप मान लीजिए कि कोई जो है कोई टूथपेस्ट बना रहे हैं, तो जब तक आप उसको विभिन्न तरीके से उसकी एडवर्टाइजमेंट नहीं देंगे, उसके पर्चे नहीं छपवाएंगे, किसी सेलिब्रिटी से उसका विज्ञापन नहीं कर पाएंगे, तब तक लोग आपके टूथपेस्ट को खरीदेंगे नहीं। वैसे ही समस्या किससे है? किसानों के पास है। किसान जो है अनाज को बड़ी मेहनत से उत्पादित तो कर देते हैं, लेकिन चूंकि वो उचित दामों पर बेच नहीं पाते हैं, इसीलिए किसानों के पास में भी ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए कि वो अपनी जो कृषि उपज है उसको उचित दामों पर, राइट, उचित समय पर एवं उचित स्थान पर वो उसको बेच सकें, राइट। तो इसी से जो संबंधित टॉपिक है वो क्या हो जाएगा? कृषि विपणन हो जाएगा। अब यहाँ पर कृषि विपणन से तात्पर्य है, कृषि विपणन में वो सभी गतिविधियां आती हैं या एजेंसियां आती हैं या नीतियां आती हैं जो किसान की फसल को किसान की फसल को खेत से लेकर जो अंतिम उपभोक्ता है वहां तक पहुंचाने का कार्य करते हैं। तो कृषि विपणन में किसान की जो किसान के खेत से लेकर फसल को अंतिम उपभोक्ता तक पहुंचाने वाली जो समस्त क्रियाएं होती हैं वो कृषि विपणन में सम्मिलित होती हैं। कृषि विपणन में केवल और केवल फसल को बेच देना ही क्या है, शामिल नहीं होता है, बल्कि जैसे ही फसल तैयार हो जाती है तो उसमें जो बीज हैं, बीजों का श्रेणीकरण करना, अर्थात अलग-अलग को उसको कैटेगरी में बांट लेना या उसका विभाजन करना, फिर बिक्री हेतु उसको पैकेट्स में तैयार करना, पैकेजिंग करना, राइट, फिर उनको मार्केट ले जाने के लिए परिवहन की व्यवस्था, भंडारण की व्यवस्था, विज्ञापन की व्यवस्था, वितरण की व्यवस्था एवं विक्रय करना, ये सभी जो क्रियाएं हैं वो कृषि विपणन में सम्मिलित होती हैं, राइट। और ये क्रियाएं किसान को अपनी फसल का या अपनी उपज का अच्छा दाम मिल सके इसलिए बहुत ही अनिवार्य होती हैं।
अब हम यहाँ पर जो कृषि विपणन से संबंधित जो एक एक करके तथ्य हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। पहला पढ़ेंगे कि आदर्श जो है कृषि विपणन प्रणाली कैसी होनी चाहिए या आदर्श कृषि विपणन प्रणाली की विशेषताएँ क्या होती हैं। तो पहला हो जाएगा कि अगर कृषि का विपणन सही है तो फिर किसानों को अपनी कृषि उपज का उचित दाम या उचित कीमत मिल जाती है। वहीं अगर किसान भंडारण करना चाहते हैं तो उनके पास गोदामों की व्यवस्था भी होती है। फिर परिवहन करने के लिए उचित परिवहन व्यवस्था भी होनी चाहिए। वैसे ही बेचने के लिए मंडियों की जो है व्यवस्था होनी चाहिए या मंडियों की मंडियों की सूचना होनी चाहिए। इसके साथ ही जो कृषि उपज को खरीदे वैसी संगठित एजेंसियां होनी चाहिए। ये आदर्श कृषि विपणन प्रणाली की क्या है, विशेषता है, राइट। अब मध्य प्रदेश में अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश में जो कृषि विपणन है वो किस तरीके से होता है। मध्य प्रदेश में जैसे ही किसान फसलों को उगाता है वह अपने गांव के ही जो महाजन होते हैं, बिचौलिए होते हैं, ठेकेदार हैं, पटेल हैं, जमींदार हैं, बिचौलिए हैं, उनको ही या फिर गांव का जो व्यापारी है उसे ही बहुत सस्ते दामों पर बेच देता है, क्योंकि जाहिर सी बात है उसके पास में मंडी तक ले जाने के लिए परिवहन की व्यवस्था नहीं है, राइट। तो गांव स्तर पर ही महाजन या व्यापारियों को बेच दिया जाता है, या फिर गांव के पास में जो स्थानीय बाजार होता है वहां पर किसान अपनी कृषि उपज को बेच देता है, या फिर हो सकता है कि उसके पास में परिवहन की व्यवस्था है तो वो अपने गांव से जो निकटतम मंडी है वहां पर जाकर बेच देता है। और सबसे अंत में कौन सी हो जाएगी, सहकारी विपणन हो जाएगी, जिसके तहत उसके गांव के समीपतम जो सरकार द्वारा जो मंडी है, राइट, कृषि उपज कृषि विपणन जो मंडी है उसमें जाकर वो बेच देता है। तो ये वर्तमान की क्या हो जाएगी, व्यवस्था हो जाएगी। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि मध्य प्रदेश में कृषि विपणन से संबंधित जो समस्याएं हैं वो कौन-कौन सी हैं, तो हम यहाँ पर कृषि विपणन की जो है समस्याओं को बहुत अच्छे से समझेंगे। और हमने यूनिट एक में भी मैंने आपको जो लेक्चर नंबर 11 है, लेक्चर नंबर 12 है, कृषि के कानून है, उसमें भी आपको कृषि विपणन से संबंधित बहुत अच्छे से पढ़ाया है। अगर वो Lectures आपने देखे होंगे तो आपको ये बिल्कुल बच्चों वाली बात लगेगी, राइट। तो हम समझते हैं मध्य प्रदेश में कृषि विपणन की समस्याएं। सबसे पहला तो यही हो जाएगा कि मध्य प्रदेश में जितना भी उत्पादित होता है एक पर्टिकुलर किसान के पास में, तो किसी भी जो है मध्य प्रदेश में छोटे एवं सीमांत किसान अधिक हैं, इसीलिए अगर वो स्वयं विपणन करना चाहें तो उनके पास में विपणन की मात्रा कम होती है। दूसरी है कि मध्य प्रदेश में कृषि साख की कमी है, इसीलिए जो किसान हैं वो ग्रामीण स्तर पर ही बिचौलियों से ऋण ले लेते हैं। इसी वजह से ग्रामीण स्तर पर जो बिचौलिए होते हैं, एक तो उनकी संख्या बहुत अधिक होती है और दूसरी चीज़ वो अपना ऋण वापस लेने के लिए ही फसल को बहुत जल्दी या औने पौने दामों पर खरीद लेते हैं। तीसरा क्या हो जाएगा, परिवहन की उपलब्ध समस्या नहीं है, उपलब्धता नहीं है, ताकि जो है किसान वो मंडियों तक या किसी बड़े बाजार तक अपनी कृषि उपज को नहीं ले जा पाते हैं। अगला, अगर भंडारण करना चाहें तो मध्य प्रदेश में कृषि उपज, राइट, और जैसे हमने समझा बागवानी है या फिर जो है बागवानी है, उनके लिए भी पर्याप्त कोल्ड स्टोरेज या वेयर हाउसेस की कमी है, राइट। इसके साथ ही जो उपज होता है उसकी किस्म भी जो क्या होती है, थोड़ी उसकी क्वालिटी कम होती है। अगर उसको अच्छे तरीके से भंडारित ना किया जाए तो जो कृषि अनाज है वो सड़ने लगता है। इसके साथ ही किसानों के पास में वित्तीय सुविधाओं की भी क्या होती है, कमी होती है। इसीलिए जैसे ही कृषि उपज तैयार होती है, किसान अपने तीन चार महीने के खर्चों को निकालने के लिए भी बहुत ही कम समय में जो है वो अपनी फसलों को बेच देता है, राइट। फिर अगला हो जाएगा, अच्छा ये चीज़ इसलिए भी ज़रूरी है जैसे मैंने बताई थी, क्या है कि सभी जो फसलें हैं वो जलवायु के अनुसार होती हैं और जैसे ही फसल तैयार होती है तो उससे क्या होती है कि आपूर्ति बढ़ जाती है, सप्लाई बढ़ जाती है, और आपको पता है कि आपूर्ति बढ़ने से जो है फसलों के दाम या कीमत क्या होते हैं, कम आ जाते हैं। इसलिए अगर जिस किसान के पास में वित्तीय सुविधाएँ अच्छी होती हैं वो अपने कृषि उपज को भंडारित कर लेता है, और जब क्या होगी, शॉर्टेज होगी, जैसे बुआई के समय पर बीज के लिए जो है वही फसल जो है वो हज़ार दो हज़ार प्रति क्विंटल महँगी हो जाती है। तो इसीलिए कृषि जो है वित्तीय सुविधाएँ नहीं होती, इसीलिए भी किसानों को बहुत जल्दी बेच देना पड़ता है, और ये भी कृषि विपणन से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण समस्या है। अगला, जो किसान है उनके पास में जो मंडी अधिनियम है या मंडियों के द्वारा कौन-कौन सी जो है सेवाएँ उनको दी जानी चाहिए, या फिर वो जो किसान है वो सामूहिक रूप से संगठित भी नहीं है, इस वजह से जो स्थानीय स्तर पर जो व्यापारी होते हैं वो उनसे अपने उचित दाम के लिए उनसे बातचीत नहीं कर पाते हैं या सौदा नहीं कर पाते हैं। इसके साथ ही किसानों के पास में एक तो वित्तीय सुविधाओं का अभाव होता है, राइट। इसके साथ ही उनके पास में जो खराब बीज है, मिट्टी है, भूसा है, उसको अलग करने के लिए भी, अर्थात जो कृषि उपज है उसको साफ करने के लिए, उसकी ग्रेडिंग करने के लिए, राइट, या उसका प्रमाणीकरण करने के लिए या श्रेणीकरण करने की भी सुविधाएँ नहीं होती हैं। इस वजह से जब वो मंडी ले जाते हैं तो उनकी फसलों में अगर थोड़े बहुत भी कंकड़ पत्थर होते हैं या खराब दाने होते हैं तो पूरी की पूरी जो कृषि उपज है उसको बहुत कम दाम पर खरीदा जाता है। इसके साथ ही मैंने बताया है कि जब वित्तीय सुविधाओं की क्या होती है, कमी होती है, तो कई बार बहुत ही बम्पर पैदावारी होती है तो जो किसान है उनको बहुत ही व्यवस्थापूर्ण तरीके से बेचना पड़ता है, क्योंकि भाई तीन चार महीने से उनको खर्चे भी तो निकालने हैं। किसानों के पास में कोई हर महीने सैलरी तो आ नहीं रही है, इसीलिए कई बार जो है बहुत ही कम दाम पर जो है वो किसान बेच देते हैं। और कई बार तो ऐसा होता है कि जब दाम उचित नहीं होते तो आपने देखा होगा किसान जो है प्याज हो टमाटर हो उनको सड़कों पर फेंक कर चले जाते हैं, क्योंकि उनकी लागत भी नहीं निकल पाती है। और इसके साथ ही कहाँ पर किस मंडी में उचित दाम मिल रहा है इसकी जानकारी भी किसानों के पास होती ही नहीं है, इसीलिए भी वो अपनी फसल को उचित दामों पर नहीं बेच पाते हैं। ये कृषि विपणन से संबंधित मध्य प्रदेश में क्या बल्कि पूरे भारत में ये समस्याएँ पाई जाती हैं, राइट। अब इन समस्याओं को जाहिर सी बात है कि सरकार कई नीतियों की, सरकार कई नियमों से, नियमों के माध्यम से, नीतियों के माध्यम से, कई कार्यक्रम के माध्यम से जो है इनको हल करने की कोशिश कर रही है। बहरहाल हमें <clears throat> अगर हमसे पूछा जाए कि कृषि विपणन में और कैसे सुधार किया जा सकता है तो उसको हम निम्न बिंदुओं से समझ सकते हैं। हमें पता है कि कृषि विपणन में कौन सी समस्याएँ हैं, अगर उसी का समाधान हम दे दें तो हमारा उत्तर तैयार हो जाएगा। तो मध्य प्रदेश में कृषि विपणन से संबंधित राइट जो भी समस्याएँ हैं या व्यवस्था में जो भी खामियाँ हैं उनके सुधार हेतु निम्न जो सुझाव हैं वो दिए जा सकते हैं। सबसे पहला तो ये हो जाएगा कि किसानों को उचित मूल्य मिल सके, इसीलिए उसके खेत के पास ही बाजारों का क्या होना चाहिए, विस्तार होना चाहिए, ताकि कई व्यापारी उचित जो प्रतियोगिता है उसके माध्यम से उसकी फसल को महँगे दामों पर खरीद सकें। वित्तीय सुविधाओं की विकास होना चाहिए ताकि किसान समय अनुसार या जब अच्छे दाम हो तब अपनी फसल को बेच सके। भंडारण सुविधाएँ अधिक होनी चाहिए, राइट। विपणन योग्य जो भूमि है एवं कृषि पदार्थों की जो किस्म है उसमें सुधार करना चाहिए, राइट। ग्रेडिंग करना चाहिए, प्रमाणीकरण की सुविधा होनी चाहिए, राइट। इसके साथ ही जो है कृषि उत्पादों का प्रोसेसिंग की भी सुविधा होनी चाहिए। वैसे ही बड़े बाजार तक ले जाने के लिए परिवहन सुविधाएँ होनी चाहिए, सहकारी विपणन को प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए और प्रमाणित जो बाट है एवं नापतोल होनी चाहिए, राइट। अब ये हो गया सुझाव। अगर हम मध्य प्रदेश सरकार की बात करें तो मध्य प्रदेश सरकार ने भी मध्य प्रदेश की स्थापना के बाद से ही कृषि विपणन, राइट, किसानों की आय दोगुना करने के लिए या कृषि उत्पाद में वृद्धि के लिए तथा किसानों की जो समस्याएँ हैं उनके निराकरण के लिए, अर्थात कृषि विपणन में सुधार के लिए कई नीतियाँ या कार्यक्रम लागू किए हैं, जिसको हम निम्न बिंदुओं से समझ सकते हैं। तो कृषि विपणन में सुधार के लिए सरकार ने जो प्रयास किए हैं उसको हम निम्न बिंदुओं से समझेंगे। तो जो मंडी अधिनियम 1972 है, राइट, कृषि विपणन मंडी अधिनियम 1972 के माध्यम से मध्य प्रदेश में कृषि विपणन के लिए नियंत्रित मंडियों की स्थापना की गई है और वर्तमान समय में मध्य प्रदेश में दो सौ उनसठ मंडियां तथा दो सौ अंठानवे उपमंडियां कार्यरत हैं, जहां पर कृषि विपणन की सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही हैं ताकि किसानों को अपनी उपज का उचित दाम मिल सके। दूसरी चीज़ ये है कि एक हम जो है काफ़ी समस्या जा रही थी कि ए हर एक किसान को जो है वो अपने निकटतम जो मंडी है उसमें ही अपनी कृषि उपज को बेचना पड़ेगा। और अगर अगर हम ये कहें कि कोई किसान के पास में परिवहन की सुविधा है और अगर वो किसी दूसरे राज्य की दूसरी मंडी में या अपने ही राज्य की किसी दूसरे ज़िले की मंडी में बेचना चाहता है जहाँ पर उसको अच्छा दाम मिल रहा है, राइट, तो उसको इसकी अनुमति नहीं थी। इसके लिए सरकार ने एकीकृत राष्ट्रीय कृषि बाजार जो विकास योजना है ये लागू की है, राइट, जिसको हम कहते हैं ई नाम, राइट, नेशनल एग्रीकल्चरल मार्केट, जिसमें किसान जो है घर से ही ऑनलाइन अपनी कृषि उपज को अपने राज्य की किसी दूसरी मंडी में या दूसरे राज्य की किसी भी मंडी में उचित दामों पर ये जो एकीकृत राष्ट्रीय बाजार है इसके माध्यम से अपनी कृषि उपज को बेच सकता है। इसके साथ ही जो कृषि उपज है उसका श्रेणी विभाजन करना, राइट, एवं उनका मानकीकरण करना। तो मध्य प्रदेश में जो कृषि उपज है उनके मानकीकरण के लिए नागपुर में जो है, हाँ कहाँ, नागपुर में जो है लैब तैयार की गई थी, जहां पर कृषि उत्पादों को क्या किया जाएगा, प्रमाणीकरण किया जाएगा। और जब वो प्रमाणिक हो जाएंगे तो जाहिर सी बात है निजी मार्केट में उनको उचित दामों पर खरीदा जाएगा। और सरकार समय-समय पर ऐसी संस्थाओं की स्थापना कर रही है जिससे मानकीकरण की सुविधा भी मिल सके। इसके साथ ही मध्य प्रदेश एग मार्ग प्रयोगशाला जो है वो भोपाल में स्थापित की गई है। यह भी जो कृषि उपज है उसके उसके जो है मानकीकरण के लिए जो है वो जानी जाती है और मानकीकरण होने से भी जो है कृषि विपणन में सहायता होती है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश सरकार बड़े स्तर पर गोदामों का निर्माण कर रही है ताकि जो जितना भी कृषि उपज है और सरकार जिसको एमएसपी पर खरीदती है उसको गोदामों में भंडारित किया जा सके। इसके साथ ही कृषि किसानों को अपनी कृषि उपज का जो है रेमुनरेटिव प्राइस या उचित मूल्य मिल सके, इसलिए सरकार जो है एमएसपी या समर्थन मूल्य की घोषणा करती है, राइट। और इसके साथ ही समय-समय पर सरकार हो सकता है कि किसी प्राकृतिक आपदा की वजह से या फिर अच्छी उत्पादन होने की वजह से सरकार समय-समय पर जो है वो बोनस की घोषणा भी कर रही है। इसके साथ ही राष्ट्रीय स्तर पर किस मंडी में कितना मूल्य है उसकी सूचनाओं का भी सरकार जो है वो प्रसारण कर रही है। इसके साथ ही कृषि क्षेत्र में जो उन्नत किस्म के बीज हैं, राइट, उनका सर्वेक्षण करना एवं उन पर जो है शोध कार्यों को भी बढ़ा रही है। और सरकार प्रत्येक क्षेत्र के जो जलवायु क्षेत्र हैं वहाँ पर जाकर सर्वेक्षण भी कर रही है, बीजों पर शोध कार्य भी किए जा रहे हैं ताकि उत्पादन में वृद्धि हो सके एवं उस अनुरूप जो है वो योजनाएँ बनाई जा रही हैं। तो कुल मिलाकर किसानों की आवश्यकता से लेकर विपणन तक जो है शोध कार्य किए जा रहे हैं ताकि विपणन संबंधी जो समस्याएँ हैं वो <clears throat> दूर की जा सके। इसके साथ ही मुख्यमंत्री हम्माल, मंडी हम्माल एवं तुलावटी जो सहाय सहायता योजना है वो 2008 से जो है वो लागू है और जिसका 2014 में संशोधन किया गया है। मंडियों में जब किसान अपनी कृषि उपज को ले जाते हैं तो वहाँ पर जो हम्माल होते हैं वही ट्रॉली में से कृषि उपज को उतारते हैं, राइट। और वहाँ के जो व्यापारी आते हैं, व्यापारी उनको उचित मूल्य पर खरीद सकें, इसीलिए जो हम्माल होते हैं उस कृषि उपज से जो कंकड़ पत्थर या भूसा वगैरह होता है उसको बहुत ही कम समय में हटा देते हैं और उसको एक तरीके से ढेरी के रूप में परिवर्तित कर देते हैं ताकि जो व्यापारी हैं, राइट, पंजीकृत व्यापारी हैं, वो उनकी जो है फसलों को बहुत अच्छे से खरीद लें। अब मध्य प्रदेश में जो हम्माल हैं, राइट, एवं जो तुला तोलने वाले हैं, राइट, उनकी स्थिति के सुधार के लिए ही ये योजना चलाई गई है ताकि जो हम्माल हैं या तोलने वाले हैं वह भी पूरी निष्पक्षता के तहत में अपने बेहतर कौशल का प्रदर्शन करते हुए किसानों की जो कृषि उपज है उसको तोले और इससे किसानों का जो है बिक्री बहुत अच्छे से हो पाएगी, राइट। इसके साथ ही कृषि विपणन जो है पुरस्कार में जो कई मंडियों पर जब किसान अपनी कृषि उपज को बेचते हैं तो उसके प्रमोशन के लिए गवर्नमेंट जो है ट्रैक्टर एवं उसके उपकरणों का जो है लकी ड्रॉ के माध्यम से या अन्य किसी योजना के माध्यम से उनका वितरण करती है ताकि जो किसान हैं वो मंडी में जाकर बेचने के लिए उत्साहित हो सकें। इसके साथ ही मंडी में रियायती दर पर भोजन की व्यवस्था भी की गई है ताकि कोई भी किसान मंडी आने में उसको कोई समस्या ना हो। अगर उसको एक दो दिन रुकना भी पड़े तो वो आसानी से रुक जाए। फिर इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज के माध्यम से स्पॉट ट्रेडिंग के, जिसको हम कहते हैं जिन्स बाजार या वायदा बाजार, वायदा बा, वायदा बाजार हो जाएगा, उसकी भी सुविधा दी जा रही ताकि ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट को बेच सके। इसके साथ ही जो फल हैं एवं सब्जियां हैं उनकी बिक्री के लिए भी वैकल्पिक सुविधा दी जा रही है। और कई जगह पर तो जैसे इंदौर है, भोपाल है, जबलपुर है, जैसे बड़े शहरों में जो है सब्जी जो मंडी है, राइट, उनकी अलग से स्थापना की गई है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में जो कृषि विपणन बोर्ड है उसकी स्थापना 1973 से की गई, जो कि आज भी कार्यरत है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में मैंने बताया है कि हमारे देश में कृषि उपज को अच्छे से बेचने के लिए या विपणन के लिए पूरे देश में जो है राज्य सरकारों ने अपने अपने स्तर पर जो है मंडी उपज अधिनियम तैयार किए। और मध्य प्रदेश में भी विपणन की सुविधा मुहैया कराने के लिए मध्य प्रदेश कृषि उपज मंडी अधिनियम 1972 जो है वो लागू किया गया है, और जिसके कार्य हैं विपणन की प्रक्रिया को बढ़ाना, अर्थात किसान जो कृषि उपज लेके आएंगे वहाँ पर अधोसंरचना तैयार करना ताकि वो उस संरचना पर अपना जो है अनाज को रख सकें। फिर वहाँ पर पंजीकृत व्यापारी उन पर बोली लगाएंगे एवं किसान जो है उचित दामों पर इस अधिनियम के माध्यम से मंडियों में अपने अनाज की बिक्री जो है वो कर पाएंगे, राइट। अब हम समझते हैं यहाँ पर सहकारी विपणन। सहकारी विपणन क्या होता है कि जब एक किसान, एक किसान की जो कृषि उपज होती है तो एक किसान जो है व्यापारियों से उचित दाम, राइट, उचित दाम, व्यापारियों को उचित दाम पर बेचने में या उनसे सुविधाएं लेने में क्या होता है, असहज होता है। इसीलिए सहकारी विपणन अर्थात जब किसान जो है किसानों के छोटे-छोटे समूह बनाएंगे, राइट, और जब वो को किसानों को जो समूह होगा वो सभी किसानों की जो है कृषि उपज को क्या करेगा, इकट्ठा करेगा और सामूहिक रूप से जब वो व्यापारियों को बेचेंगे तो उनकी क्रय करने की जो शक्ति है उसमें क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी और इससे वो जो है वो विपणन करने में क्या होगी, सहूलियत होगी। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि किसानों द्वारा आत्म सहायता हेतु निर्मित वह संगठन होता है जो कि कृषि उत्पादों का सामूहिक रूप से विपणन करता है, मार्केटिंग करता है, उसको उचित मूल्य पर जो है वो बाजार में बेचता है। इसे ही क्या कहा जाता है, सहकारी विपणन कहा जाता है या कोऑपरेटिव मार्केटिंग कहा जाता है, राइट। जैसा कि मैंने बताया कि गांव के जो हैं कई छोटे-छोटे किसान होते हैं, वो अपना समूह बनाएंगे और सामूहिक रूप से जब मार्केटिंग करेंगे, विपणन करेंगे, तो वही सहकारी विपणन कहलाता है और इसमें सरकार भी सहयोग देती है, राइट। अब जो सहकारी विपणन है उसके क्या लाभ हो जाएंगे, राइट। तो इसके लाभों को अगर हम देखें तो जब किसान सामूहिक रूप से विपणन करेंगे तो उनकी जो है क्रय जो है सौदा शक्ति है, अर्थात व्यापारियों को बेचने की जो सौदा शक्ति है उसमें वृद्धि हो पाएगी, राइट। इसके साथ ही जो किसान है वो सीधे जो बड़े व्यापारी हैं उनको उचित मूल्य पर बेचेंगे, अर्थात मध्यस्थों की समस्या कम हो जाएगी, वित्त की सुविधा प्राप्त हो जाएगी, परिवहन की व्यवस्था प्राप्त होगी, भंडारण सुविधाएं उनको मिल जाएंगी, श्रेणीकरण एवं प्रमाणीकरण की जो है वो व्यवस्थाएं उनके लिए आसानी से उपलब्ध होंगी, प्रसंस्करण की व्यवस्था मिलेंगी, राइट। सही तौल हो पाएगा, कटौतियों में कमी हो पाएगी और कृषि इनपुट्स जो हैं उनमें भी उनको क्या मिलेगा, आसानी से लाभ मिल पाएगा, राइट। अब अगर हम देखें तो सहकारी विपणन की कुछ कमजोरियां भी होती हैं। जैसे जब किसान सामूहिक रूप से व्यापारियों को बेचते हैं तो सामूहिक विपणन के लिए आधारिक जो है संरचना, राइट, जिसको हम कह सकते हैं मंडी या वह प्लेटफॉर्म जहां पर किसान अपने अनाज को जो है रख कर उस पर जो है व्यापारियों को बुलाते हैं, तो इत्यादि प्रकार की जो है परिवहन की या मंडियों की जो है आधि आधि आधिकारिक जो है संरचना है या अवसंरचना है उसकी कमी होती है, राइट। इसके साथ ही बाजारों में दुकानों के आगे जो है गोदाम या जो है प्लेटफॉर्म उसकी भी क्या होती है, कमी पाई जाती है। भंडारण के लिए आधुनिक गोदाम नहीं है, राइट। इसके लिए व्यवस्था पूर्वक तरीके से किसानों को बेचना पड़ता है, राइट। और किसानों के पास में जो सहकारी विपणन है जिसमें सरकार भी सहयोग दे रही है, या जो हमने देखा था कृषि उपज मंडी अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, उसके उस अधिनियम से भी जो है सरकार सहकारी विपणन को प्राथमिकता दे रही है, उसकी भी जानकारी नहीं है, राइट। तकनीक का भी क्या है अभाव है एवं विशेषज्ञों की भी क्या है कमी है, राइट। तो ये सहकारी विपणन की क्या है कमजोरियां हैं। अब जो सहकारी विपणन है उसमें जो कमजोरियां हैं अगर उनको दूर कर दें तो ये समस्या सल हल हो जाएगी। अगर हमसे सुझाव पूछे जाएं कि कैसे सहकारी विपणन में सुधार किया जा सकता है, तो जो समस्याएं हैं उनके समाधान को बता दें तो वही क्या होगा, सहकारी विपणन में सुधार हेतु सुझाव हो जाएंगे। जैसे कृषि साख में वृद्धि की जानी चाहिए ताकि किसान अचानक से या व्यवस्था पूर्व तरी व्यवस्था व्यवस्था में आकर अपनी कृषि उपज को ना बेचें। वैसे ही भंडारण सुविधाएं भी उपलब्ध करानी चाहिए ताकि उचित समय पर उचित दामों पर अपनी कृषि उपज को बेचें।
वैसे ही किसानों को बीज, उपकरण, औजार इत्यादि की सुविधाएँ भी उपलब्ध करानी चाहिए तथा अच्छे या उचित दामों पर बेचने के लिए बेहतर जो है श्रेणीयन, जिसको ग्रेडिंग कहते हैं, या प्रोसेसिंग या यातायात की जो है सुविधाएँ, उनको विस्तारित करना चाहिए, राइट। इसके साथ ही जो सीमांत किसान है या जो छोटे किसान हैं उनको कृषि विपणन में, सहकारी जो विपणन है उसमें प्राथमिकता दी जानी चाहिए ताकि वह भी विपणन में सहयोगी बन सकें। अब हम समझते हैं यहाँ पर सरकारी संस्था जिसका नाम है मध्य प्रदेश कृषि विपणन बोर्ड, राइट। तो जो मध्य प्रदेश कृषि विपणन बोर्ड है इसका मुख्य कार्य है सहकारी विपणन को प्रमोट करना एवं किसानों को कई तरह की जो इनपुट है या निवेश आदान है उनकी उपलब्ध कराना एवं किसानों की जो उपज है उसको उचित दामों पर उसकी बिक्री करवाना, राइट। अब जो राष्ट्रीय कृषि विपणन बोर्ड है इसकी जो है स्थापना राष्ट्रीय कृषि आयोग की अनुशंसा के आधार पर जो मध्य प्रदेश कृषि उपज मंडी अधिनियम 1972 है उसकी धारा 40 के अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य कृषि विपणन बोर्ड का गठन जून 1973 में किया गया था। तो राष्ट्रीय कृषि आयोग की सिफारिश पर और मध्य प्रदेश कृषि उपज मंडी अधिनियम जो 1972 है उसकी धारा 40 के तहत इसका गठन 1973 में किया गया था, राइट। और इसका उद्देश्य क्या है कि जो कमजोर कमजोर मंडी समितियां हैं या जो कमजोर विपणन समितियां हैं उनको ऋण देकर या फिर अनुदान देकर वहां पर जो है मंडी जो अवसंरचना है या मंडी उत्पादन में वृद्धि करना, इसके साथ ही जो कृषि आदान है, राइट, मंडी मंडी प्रांगण में कृषि उत्पादनों में जैसे प्लेटफॉर्म का निर्माण करना, वहाँ पर किसानों के रुकने की व्यवस्था करना, राइट, और किसानों को अन्य जो सुविधाएँ हैं वो उपलब्ध कराना ही इसका जो है मुख्य कार्य होता है। तो मध्य प्रदेश में जितनी भी कृषि विपणन सहकारी समितियाँ हैं जिसको हम मंडियाँ कहते हैं, एपीएमसी मंडियाँ हैं, राइट, उनको ऋण या अनुदान देकर वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करवाना एवं किसानों को जो जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं वो उपलब्ध कराना, राइट। तो ये हमने यहाँ पर कृषि विपणन से संबंधित महत्वपूर्ण समस्याओं को एवं चुनौतियों को पढ़ा एवं समझा। अब हम भंडारण से संबंधित जो समस्याएँ हैं एवं चुनौतियाँ हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। अभी मैंने आपको कुछ देर पहले बताया था कि क्या होता है कि जैसे ही कृषि उपज तैयार होती है किसानों के पास में कई समस्याएँ होती हैं। जैसे सबसे पहले समस्या तो ये हो जाएगी कि किसान जो हैं वो 2-3 महीने के अपने पारिवारिक खर्चे के लिए या कृषि में निवेश के लिए ऋण ले लेते हैं, इसीलिए भी उनको क्या होता है अचानक से बेचना होता है। दूसरी क्या होता है कि अचानक से जब बहुत ही कृषि उपज तैयार होती है तो उससे आपूर्ति अधिक हो जाती है, जिससे जो कृषि उपज है उसके दाम या कीमतें क्या होती हैं, कम हो जाती हैं, राइट। या फिर कोई भी जो किसान है वो हो सकता है कि बीज के लिए अपनी जो है फसल को संरक्षित करना चाहता है, राइट। तो कुल मिलाकर ये है कि कोई भी किसान जो है जैसे उसकी फसल तैयार होती है, यदि उसकी वित्तीय स्थिति अच्छी है तो वह उचित समय का इंतजार करेगा ताकि उचित दामों पर उसकी फसल जो है, फसल को बेचकर वो अच्छी खासी इनकम कर सके। वैसे ही वह ज़रूरत पड़ने पर अपने जो है कृषि उपज है उसको भंडारित कर सके, राइट, एवं खाने के लिए भी उसका भंडारण कर सके। तो यह पूरा का पूरा क्या है, भंडारण का महत्व हो जाएगा। तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि भंडारण एक ऐसी व्यवस्था होती है जिससे जैसे ही कृषि उत्पादन होता है तो जो कृषि उपज के जो मूल्य होते हैं उसमें उतार चढ़ाव से बचने के लिए, खाद्य सुरक्षा के लिए, बीज भंडारण के लिए, राइट, किसान अपनी कृषि उपज को क्या करता है, भंडारित किया जाता है, राइट। और इसका जो सबसे महत्वपूर्ण अगर हम देखें तो बीजों का भंडारण हो जाएगा और जो कीमतों में जो फ्लक्चुएशन होता है उससे लड़ाई में इससे क्या होती है, मदद मिलती है, राइट। अब हम समझते हैं यहाँ पर कि भंडारण की आवश्यकता क्यों होती है। सबसे पहली चीज़ तो यही है कि जो कृषि उपज होते हैं अगर उनको हम भंडारित नहीं करेंगे तो मौसमी जो दशाएं होती हैं, वर्षा है, तापमान है, नमी है, उसकी वजह से जो अनाज होता है वो रखा रखा क्या होता है, खराब हो जाता है। अर्थात सुरक्षित रख रखाव के लिए भंडारण आवश्यक है। दूसरा भाई उद्योग है, जैसे ब्रेड इंडस्ट्री हो जाएगी, राइट, या फिर जो है सोयाबीन का तेल निकाला जाता है, तो कृषि उपजों से जो भी उत्पाद तैयार किए जाते हैं उनको भी समय समय दर समय दर आपूर्ति कर कर सकें। इसीलिए यहाँ पर जो कृषि अनाज है उनका भंडारण क्या होता है, आवश्यक होता है। वैसे ही जो उद्योग होते हैं उनके कच्चा माल जो है, कच्चा माल का स्टॉक तैयार हो सके, इसके लिए भी कृषि उपज का भंडारण करना जरूरी होता है। फिर अगली चीज़ मैंने बताई है कि जब एक अचानक से ही सब किसानों की फसल एक साथ तैयार होती है तो उससे आपूर्ति बढ़ने से दाम एकदम से गिर जाते हैं। इसीलिए मूल्यों में जो उतार चढ़ाव है उससे बचने के लिए भी भंडारण बहुत ज़रूरी है। फिर बोने के लिए जो बीज हैं वो अगर जैसे किसान ने अगर अच्छे से नहीं रखा तो वो अगली साल जाकर उसी मौसमी दशाओं में बोएगा, तब तक क्या हो जाएगा, उसकी जो जितनी भी कृषि उपज है वो आ, मतलब ख़राब हो जाएगी और उसके लिए बीज नहीं मिल पाएंगे। तो बीज के लिए भी वो भंडारण करना चाहता है, तो इसके लिए भी भंडारण बहुत ज़रूरी है। वैसे ही खाने पीने के लिए एक साल का जो है राशन या कृषि जो अनाज है, चावल है, गेहूँ, वो भी भंडारित करना ज़रूरी है, राइट। और प्रदेश में जो उत्पादन वृद्धि हुई है तो जो सरप्लस है उसको हम सही समय पर इस्तेमाल कर सकें, इसके लिए भी भंडारण अति आवश्यक है। तो ये भंडारण की आवश्यकता समझी, या यही क्या है, भंडारण का महत्व भी हो जाएगा, राइट। अब अगर हम भंडारण के लाभ देखें तो जो हमने अभी आवश्यकता समझी थी, अगर ये आवश्यकता पूर्ति हो जाए तो जाहिर सी बात है इससे हमको लाभ भी होंगे। जैसे उदाहरण के तौर पर खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो जाएगी, मूल्यों को बाजार में जो अनाज के मूल्य है उसको भी हम स्थिर बना सकते हैं। जैसे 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 सप्लाई में डिमांड में बढ़ेगी वैसे वैसे जो भंडारित अनाज है उसको अच्छे दामों पर बेच सकते हैं, तो मूल्य स्थिर हो जाएंगे, राइट। उपभोक्ताओं को जो भी अनाज चाहिए वो उनको उचित मूल्य पर मिल जाएगा। किसानों की जो पैदावारी है उनको भी उचित मूल्य पर बेचेंगे तो उससे उनकी कृषि उपज का पूरा लाभ मिलेगा। बोने के लिए बीज भी अच्छे से सुरक्षित हो जाएंगे, मुद्रास्फीति नियंत्रित हो जाएगी। कृषि उत्पाद रखने की जो समस्या है उससे भी क्या हो जाएगी, निदान मिल जाएगा, हम लंबे समय तक उनको स्टोर कर रख पाएंगे। और जो शीघ्र बेचने की जो व्यवस्था है वह भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब हम यहाँ पर भंडारण से संबंधित क्या पढ़ते हैं, हानियाँ पढ़ते हैं कि भंडारण से संबंधित हानियाँ क्या हैं, या हो सकता है कि पूछा जाए भंडारण से संबंधित क्या समस्याएं हैं या क्या चुनौतियाँ हैं। तो मेन चीज़ हमारी यही है जिसको हमको समझना है कि भंडारण से भंडारण से कौन-कौन सी हानियाँ हैं या भंडारण की समस्याएं एवं चुनौतियाँ, राइट। पहला यहाँ पर हो जाएगा कि देखिए ये, ये जो पॉइंट है ये गवर्नमेंट के लिए कि जो है सरकार वर्तमान समय में किसानों को उचित मूल्य दिलाने के लिए, राइट, जो है एमएसपी की घोषणा करती है। और मध्य प्रदेश सरकार बड़े पैमाने पर जो है वो एम जो है गेहूं एवं धान या चावल उसकी क्या कर रही है, खरीदी कर रही है। और जिससे एमएसपी के वजह से जो क्रॉपिंग पैटर्न है उसमें भी परिवर्तन आया है। अब सब किसान जो हैं वो एमएसपी पर बेचने के लिए गेहूं एवं चावल उत्पादन को प्राथमिकता दे रहे हैं। इसकी वजह से राइट, या एमएसपी की वजह से जो है गेहूँ एवं चावल की जो है उत्पादन में लगातार वृद्धि हो रही है। और जब सरकार खरीदती है, जब खपत से ज़्यादा सरकार क्या करती है, सरकार को खरीदना पड़ता है, तो सरकार जितना अधिक खरीदेगी, जितना अधिक भंडारण करेगी, तो स्वाभाविक सी बात है सरकार की जो भंडार की जो लागत है वह भी क्या है, बढ़ रही है। इसके साथ ही उस अनाज को चूहों से या मौसमी दशाओं से बचाने के लिए भी रख रखाव है, उसमें भी क्या हो रही है, गोदाम है उसमें जो कर्मचारी हैं उसमें भी वृद्धि हो रही है। कुल मिलाकर सरकार का राजस्व घाटा जो है वो बढ़ रहा है, राइट। तो ये एक तरीके से हम कह सकते हैं कि भाई यहाँ पर सरकार का घाटा बढ़ रहा है तो ये हम किसानों के लिए या सभी नागरिकों की क्या होगी, एक सामूहिक हानि होगी। तो यहाँ पर भंडारण में व्यय में वृद्धि या जो जितने भी भंडारण की जो है, भंडारण में जितनी भी सेवाएँ हैं उसमें वृद्धि होने से राजस्व में वृद्धि हो रही है और इससे सभी नागरिकों को सामूहिक रूप से हानि हो रही है। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये हो जाएगी कि कई बार सरकार जो है वो एमएसपी पर खरीद लेती है और पूरे अनाज को जो है भंडारित कर लेती है। इससे मार्केट में खाद्यान्न की क्या होती है, कमी हो जाती है और उस वजह से भी जो है वो क्या होती है, मार्केट में जो है जो खाद्यान्न अनाज होते हैं उनकी कीमतों में भी वृद्धि हो जाती है, राइट। तीसरी चीज़ ये है कि जो किसान है, किसान अगर निजी वेयर हाउसेस में रख रहे हैं या गवर्नमेंट है तो भंडारण को रखने के लिए भी काफ़ी सारी जो है धनराशि क्या होती है, खर्च होती है, राइट। और इसके साथ ही जो लॉजिस्टिक रिक्वायरमेंट है, वेयर हाउसेस को इस्टेब्लिश करना, उनकी सेटिंग तैयार करना, मजदूर करना, कंप्यूटर लगाना, काउंटिंग करना, प्रोसेसिंग करना, तो उसमें जो भी प्रशासनिक लागत है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो खर्चा हो रहा है, राइट। और इसके साथ ही जो भारतीय खाद्य निगम द्वारा जो भंडारण क्षमता है उससे अधिक अनाज जो है वो क्रय किया जा रहा है। इस वजह से क्षमता ना होते हुए भी बगैर शेडिंग के भंडारण किया जा रहा है। उसके दो नुकसान हैं। एक तो जो है भंडारण करने में व्यय में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है, और वहीं पर अगर हम देखें तो जो भंडारण के जो वेयर हाउसेज हैं उनकी कंडीशन इतनी दयनीय हो चुकी है कि कई बार काफ़ी सारा जो अनाज होता है वो सड़ जाता है, अर्थात उचित गुणवत्ता के जो है वो भंडारण भी वो है उपलब्ध नहीं है, राइट। अब अगर हम ये कहें कि सुरक्षित भंडारण के लिए सुझाव कौन-कौन से हैं, तो जो जितनी भी समस्याएँ हैं उनका निराकरण हो जाए तो वही भंडारण से संबंधित क्या होंगे, सुझाव होंगे। फिर भी अगर हम देखें तो भंडारण के सुझावों में सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मौसमी दशाएँ को, मौसमी दशाओं को बेहतर प्रबंधन के माध्यम से, राइट।
उप-, उपयुक्त क्वालिटी के जो, अ, वेयर हाउसेस हैं उनके द्वारा हल किया जा सकता है। इसके साथ ही जब भंडारण किया जाए तो अनाज की अच्छी तरीके से सफाई होना चाहिए और जो अनाज में जो नमी है उस नमी को दूर करके ही अगर भंडारण करेंगे तो अनाज में कीड़े मकोड़े नहीं लगेंगे और वो सड़ना नहीं शुरू होंगे। दूसरा, अनाज के सूखने के बाद ही मैंने बताया कि भंडारण रखना चाहिए। इसके साथ ही जो बोरी है या जहाँ पर अनाज भंडारित है वहाँ पर नियमित सफाई होनी चाहिए, राइट। इसके साथ ही जो भंडार गृह हैं वहाँ पर चूहा हो जाएंगे, कीट हो जाएंगे, घुन हो जाएगा जो कि अंदर ही अंदर फसल को खा जाता है, उसके नियंत्रण के लिए समय-समय पर रसायनों का छिड़काव करना चाहिए, राइट। इसके साथ ही जो फसलें शीघ्र खराब हो जाती हैं उनको कोल्ड स्टोरेज में रखना चाहिए और जो बोरे हैं वो फर्श पर रखना चाहिए, राइट। और फर्श पर भी उचित प्लेटफॉर्म पर, अब आप समझ गए होंगे ऐसा क्यों है, क्योंकि दीवारों से सटा कर रख देंगे तो दीवारों की जो नमी है वो अनाज में आ जाएगी, अनाज सड़ जाएगा। वैसे ही अगर फर्श पर ही हमने रख दिया तब भी हो सकता है कि जो नमी है या बाढ़ का पानी वहाँ पर प्रवेश कर जाए, इसीलिए दीवारों से दूर किसी प्लेटफॉर्म पर जो है वो भंडारण करना चाहिए, राइट। अब कृषि उत्पादों का जो भंडारण है उससे संबंधित जो समस्याएं थी उनके समाधानों को हम यहाँ पर बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। बिल्कुल इजी टॉपिक है। तो कृषि उत्पादों के भंडारण से संबंधित जो समस्याएं हैं उनके समाधानों को अगर हम देखें तो सबसे पहले हम समस्याओं को देखेंगे, उसके बाद में हम जो है समाधान देखेंगे। तो समस्याएं कृषि उत्पादन के भंडारण से संबंधित कौन-कौन सी चुनौतियां हैं या समस्याएं हैं वो देखेंगे। चुनौतियों को हम समझ चुके हैं, अब समस्या देखेंगे। सबसे पहली सबसे बड़ी समस्या तो ये है कि जो भारतीय खाद्य निगम है वो एमएसपी पर गेहूं को क्या करता है, खरीदता है और उसको भंडारण करता है, और इतना ज़्यादा भंडारित करता है कि वेयर हाउस ही कम पड़ जाते हैं। अर्थात जो है हजारों टन जो अनाज है वो शेडिंग ना होने की वजह से, छत ना होने की वजह से खुले में ही भंडारित किया जाता है। इसकी वजह से वर्षा होने की वजह से या अधिक तापमान या नमी की वजह से कई टन तो जो है अनाज वो खराब हो जाता है या सड़ जाता है। दूसरी चीज़, जो गोदाम है, गोदाम भी जो निर्मित किए जा रहे हैं उनका जो है मानक जो है वो तय मानक के कम ही होता है, अर्थात वेंटिलेशन की प्रॉपर व्यवस्था नहीं होती है, सफाई की उसमें प्रॉपर व्यवस्था नहीं होती है, अर्थात गुणवत्ता उतनी अच्छी नहीं होती है। इसके साथ ही जो भंडार गृह हैं वो निम्न स्तर के हैं। इसके साथ ही जो व्यवस्था है वर्तमान समय में वो भी चिंताजनक है। वहाँ पर जो भंडार गृह में जो कर्मचारी कार्य करते हैं वो उनके पास में ट्रेनिंग नहीं होती है, कैसे उनका भंडारण करना चाहिए, राइट। अगर कोई ज़्यादा बारिश है या मौसमी दशाएं हैं तो कौन से कदम उठाए जाने चाहिए, इसकी भी उपयुक्त जानकारी नहीं होती है। इसके साथ ही जो जो किसान है, किसानों के पास में भी वित्त वित्त सुविधा नहीं होती है। इस वजह से भी वो है वो निजी जो वेयर हाउसेज होते हैं वहाँ तक जो है वो अपने अनाज को ले ही नहीं जा पाते हैं। इसके साथ ही जो कृषि गोदाम है उसमें भंडारण की उपयुक्त व्यवस्था नहीं है। इस वजह से कई बार जो कृषि उपज है उसको अगर हम भंडारित कर भी दें तब भी हजारों टन जो है वो अनाज क्या होता है, खराब हो जाता है। अब अगर हम जो भंडारण में जो जितनी भी समस्याएँ थी उनके समाधान की चर्चा करें तो पहला क्या हो जाएगा कि गोदामों का एक नेटवर्क स्थापित किया जाना चाहिए। अर्थात मध्य प्रदेश में औसत रूप से जितना अनाज उत्पादित होता है, जितना सरकार क्या करती है, खरीदती है एमएसपी पर, उसके भंडारण के लिए उच्च गुणवत्ता वाले, उच्च मानक वाले जो है गोदाम हैं उनका नेटवर्क स्थापित करना चाहिए, राइट। और इसके लिए न केवल सार्वजनिक क्षेत्र बल्कि सहकारी क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र द्वारा भी गोदामों एवं शीतगृहों का जो है निर्माण किया जाना चाहिए, राइट। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में जो जिलेवार जो कृषि विपणन सहकारी समितियां हैं उसके द्वारा भी गोदामों का निर्माण किया जाना चाहिए ताकि लोकल स्तर पर भी जो है वो भंडारण की सुविधा उपलब्ध हो सके। इसके साथ ही ग्रामीण क्षेत्र के जो गोदाम हैं उनके निर्माण के द्वारा खेत के निकट ही जो है वस्तु हैं और भंडारण की सुविधा भी उपलब्ध होनी चाहिए, राइट। अब हम मध्य प्रदेश में भंडारण की स्थिति को समझते हैं कि मध्य प्रदेश में कितना भंडारण किया जाता है। मध्य प्रदेश में जो जितना भी अनाज उत्पादित होता है उसको अलग-अलग संस्थाएं भंडारित करती हैं। सबसे ज़्यादा अनाज फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया भारतीय खाद्य निगम के द्वारा किया जाता है, जो कि एमएसपी पर अनाज को खरीदती है। तो एफसीआई के द्वारा 25 डिपो का संचालन किया जाता है, जिनकी भंडारण क्षमता कितनी है, तीन लाख सैंतीस हजार चार सौ बीस मीट्रिक टन होती है, राइट। इसके साथ ही जो मध्य प्रदेश वेयर हाउसिंग एवं लॉजिस्टिक कॉरपोरेशन है उसके अनुसार देखें तो मध्य प्रदेश में बहुत ही धीरे तरीके से जो है भंडारण की व्यवस्थाओं में विकास हुआ है। और मध्य प्रदेश वेयर हाउसिंग एवं लॉजिस्टिक कॉरपोरेशन है, राइट, उसके अनुसार 1990 और 2000 में उसकी जो क्षमता थी वो बारह हज़ार बारह लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ तिरासी थी, जो कि 2018-19 में बढ़कर 26 से 27 लाख 26 से 27 लाख मीट्रिक टन हो गई है। और अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश में गेहूँ का उत्पादन ही औसत रूप से 190 लाख मीट्रिक टन से क्या होता है, अधिक होता है। <clears throat> और इतने अधिक भंडारण के लिए जो है तो ये इतनी जो है 26 से 27 लाख मीट्रिक टन है, ये मालिकाना हक की क्या है क्षमता है। इसके साथ ही जो है आ, ये M P W L C जो है वो किराए पर क्या करता है, भंडारण की सुविधा लेता है, और किराए की जो भंडारण सुविधा है वो तिरतालीस लाख से अधिक हो गई है। तो M P W L C की मालिकाना जो कैपेसिटी है वो 26 से 27 लाख मीट्रिक टन है, और इसके साथ ही तिरतालीस लाख से अधिक जो है वो किराए पर भंडारण की सुविधा देखते हैं। इसके अलावा दूसरी जो संस्था है वो हो जाएगी मार्कफेड, राइट। तो मार्कफेड के की भी जो कुल भंडारण क्षमता है वो कितनी है, 5.44 लाख मीट्रिक टन है, राइट। और इसमें से भी कुल जो है इक्यासी प्रतिशत जो है क्षमता का उपयोग किया जा रहा है। और जो मार्कफेड है वो मध्य प्रदेश में उच्च क्वालिटी की जो वेयर हाउसिंग है या भंडारण की जो है सुविधा जो है उपलब्ध कराती है, राइट। इसके साथ ही अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश राज्य भंडार गृह निगम, राइट, मध्य प्रदेश राज्य भंडार गृह निगम द्वारा उद्योगों को मूलभूत सुविधाएँ प्रदान करने हेतु उन्नीस में ग्यारह दशमलव साठ करोड़ रुपए की लागत से मध्य प्रदेश स्टेट वेयर हाउसिंग एवं कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के प्रयासों से मालनपुर में, मेन चीज क्या है, मालनपुर में कंटेनर डिपो जो है वो प्रारंभ किया गया था, राइट। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में जो उद्यान की फसलों हैं उनके भंडारण के लिए कोल्ड स्टोरेज जो है, कोल्ड स्टोरेज की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए भी जो है राज्य में 2012-13 में 122 कोल्ड स्टोरेजों की जो है क्षमता वो सात दशमलव एक लाख मीट्रिक टन थी और सरकार इसको और भी बढ़ाने का प्रयास कर रही है, राइट। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में इंदौर, उज्जैन, देवास, भोपाल, विदिशा, सीहोर, राइट, सतना जिले में कुल 9 स्थानों पर चार दशमलव पाँच लाख जो है मीट्रिक क्षमता का स्टील साइलो जो है प्रोजेक्ट वो मध्य प्रदेश में प्रथम बार, राइट, ट्रिपल पी मॉडल पर जो है वो स्थापित किया गया है, ताकि मध्य प्रदेश में भंडारण की जो क्षमता है और उसको बढ़ाया जा सके। वैसे ही वेयर हाउसिंग एवं लॉजिस्टिक जो पॉलिसी है वो 2012, पूरे देश में मध्य प्रदेश एकमात्र ऐसा राज्य है जिसने कृषि उपज के भंडारण के लिए राज्य की स्वयं की या भंडारण क्षमता की वृद्धि के लिए स्वयं की ware housing and logistic policy 2012 बनाई है। और इस पॉलिसी के तहत हमारे प्रदेश में जो भंडारण है, स्टोरेज है, राइट, वेयर हाउसेज हैं, भंडारण है, उनकी संख्या में वृद्धि हो सके, इसके लिए सरकार जो है निजी निवेशक को 15% जो है पूंजी अनुदान देगी, राइट। और इसके साथ ही कुल कौमित का 15% तो क्या देगी, सब्सिडी देगी। और इसके साथ ही जो ब्याज दर जो कि मार्केट में 10 से 15 के बीच में होती है, 5% ब्याज दर पर जो है वो पाँच प्रतिशत की जो ब्याज सब्सिडी भी जो है वो दी जाएगी, ताकि मध्य प्रदेश में वेयर हाउसेज की संख्या में वृद्धि हो सके। इसके साथ ही हमने देखा था Madhya Pradesh warehousing and logistic corporation M P W L C M P W L C की जो है स्थापना वो उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी मध्य प्रदेश राज्य भंडार गृह निगम के नाम से, और 2003 में इसको M P W L C का नाम दिया गया। और जो M P W L C है वो पूरे भारत में कार्यरत national association of warehousing corporation का एक मेंबर है। और M P W L C की मध्य प्रदेश में 234 शाखाएं हैं और जैसा कि हमने देखा है इसकी जो टोटल क्षमता है वो 26 से 27 लाख मीट्रिक टन है। इसके साथ ही यह 43 लाख की जो है वो किराए पर भंडारे की सुविधा जो है लेता है, राइट। अब इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य बिल्कुल क्या है, स्पष्ट है। वैज्ञानिक तरीके से मध्य प्रदेश में भंडारण की सुरक्षा, भंडारण की सुविधा उपलब्ध कराना। इसके साथ ही कृषि उत्पाद, लघु वनोपज, बीज है, उर्वरक इत्यादि को भी संरक्षित करने के लिए भंडारण की सुविधा उपलब्ध कराना। इसके साथ ही इसके कार्य जो है वो समझना। वेयर हाउसिंग के लिए जो निजी वेयर हाउस स्थापित किए जाते हैं उनको लाइसेंस प्रदान करने का जो कार्य है वो M P W D L C करता है। इसके साथ ही डोर टू डोर एक्सटेंशन जो सर्विस स्कीम है तहत जो है गोदामों का उपचार किया जाता है, अर्थात गोदामों गोदामों की जो भी समस्याएं हैं उसका निराकरण किया जाता है। इसके साथ ही नाबार्ड की जो ग्रामीण गोदाम स्कीम है, राइट, उसको इसके द्वारा विकसित किया जाता है, राइट। अब अगर हम देखें मध्य प्रदेश राज्य विपणन संघ, सहकारी विपणन संघ या मार्कफेड जिसे कहा जाता है, तो अभी तक हमने भंडारण के बारे में समझा था।
अब यहाँ पर उसी से संबंधित एक संस्था और हो जाएगी, मध्य प्रदेश राज्य सहकारी विपणन संघ या मार्कफेड, राइट। और ये भी जो सहकारी समितियां हैं उनके विनियमन की क्या है, शीर्ष संस्था है, जिसकी स्थापना 1926 में की गई थी। और मार्कफेड की भी हमने अभी देखा था कि इसकी भी जो औसत भंडारण क्षमता है वो कितनी है, लगभग लगभग पाँच दशमलव छः लाख मीट्रिक टन से क्या है, अधिक है। और इसके भी स्वयं के वेयर हाउस होते हैं जहां पर वैज्ञानिक तकनीकों से कृषि, बीज, उपज, उर्वरक, अन्य सामग्रियों का जो है वो भंडारण किया जाता है। इसकी क्षमता मैंने बताई दी है। ये भंडारण के अलावा आपूर्तिकर्ता, किसान एवं पेशेवर व्यापारियों के लिए भी जो है वो किराए पर भंडारण की सुविधाएं देते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर हमने बहुत ही अच्छे से भंडारण से संबंधित जो समस्याएं हैं, चुनौतियां हैं, उनका समाधान है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के कार्यक्रम सब पढ़ लिया है। अब हम यहाँ पर परिवहन से संबंधित जो समस्या है एवं चुनौतियां हैं उनको पढ़ेंगे। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि परिवहन का क्या है, ध्यान रखना, जो परिवहन है ये आधारभूत परिवहन जो होता है ये एक अवसंरचना का बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व होता है। कहने का मतलब ये है कि हमारे देश में चाहे सेवा सेक्टर का विकास हो, चाहे औद्योगिक सेक्टर का विकास हो या कृषि क्षेत्र का विकास हो, सब में इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर पर परिवहन का बहुत ही महत्वपूर्ण क्या होता है, योगदान होता है। और कृषि में खेतों तक, राइट, कृषि में खेतों तक बीज ले जाना, राइट, खेतों तक बीज ले जाना, फिर उर्वरक ले जाना, कीटनाशक कीटनाशक ले जाना, और खेतों से जो कृषि उपज है उसको कहाँ तक, बाजार तक ले जाना। तो कहने का मतलब है परिवहन के माध्यम से ही किसान जो है वो कृषि उत्पादों को प्रसंस्करण हेतु या बेचने हेतु मार्केट लेकर आते हैं, और फिर मार्केट में जो कृषि उत्पाद होते हैं या प्रोसेस्ड एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट होते हैं उनको बाजारों तक जो है वो परिवहन से लाया जा सकता है, लाया जाता है, राइट। अब परिवहन की आवश्यकता एवं महत्व क्या है, राइट। हमने पिछले दो तीन लेक्चर में बहुत ही अच्छे से पढ़ा है उद्यानिकी के बारे में, और मैंने बताया है कि चाहे वो हॉर्टिकल्चर हो, फल सब्जियां हो, फल हो सब्जियां हो, या दूध डेयरी हो, या मीट हो, या फिशेज हो, ये जो जितने भी उत्पाद होते हैं इनकी सेल्फ लाइफ बहुत कम होती है। इसलिए जैसे ही एग्रीकल्चरल जो प्रोड्यूस है, चाहे फल सब्जियां दूध मांस मीट कुछ भी हो, वो जैसे ही तैयार हो उसको कम से कम समय में हमको मार्केट में पहुंचाना है। इसीलिए कच्चे माल को या तो बाजारों तक या उद्योगों तक जो है पहुंचाने में परिवहन की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है, एवं उद्योगों से जो मैन्युफैक्चर्ड माल है वो बाजारों तक लाया जाता है।
इसके साथ ही कृषि में परिवहन अच्छा होने से किसान जो है वो अपनी कृषि उपज को अच्छे दामों पर बेचने के लिए मंडी तक ला सकते हैं और फलस्वरूप उनको बहुत ही अच्छा दाम मिलेगा। इसके साथ ही हॉर्टिकल्चर में चाहे फल हो, फूल हो, सब्जियाँ हो, दूध हो, मछलियाँ हो, उनको भी बहुत ही कम समय में बाजार में बाजार में लाया जा सकता है। और ये तो मस्ट है। हॉर्टिकल्चर के डेवलपमेंट के लिए परिवहन अगर अच्छा है तो ग्रामीण क्षेत्रों से जितने भी हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट हैं या दूध है या मीट है, वो आसानी से शहरों में बहुत ही आसानी से लाया जाएगा और अच्छे दामों पर उसको बेच देंगे। तो ये हॉर्टिकल्चर के डेवलपमेंट के लिए भी बहुत क्या है, आवश्यक है। अब हॉर्टिकल्चर की समस्याएँ क्या हैं या चुनौतियाँ क्या हैं वो समझते हैं, राइट। सबसे पहली चीज़ तो ये हो जाएगी कि मध्य प्रदेश में या हम ये देखें भारत के समय पर जो कृषि है, अब चूंकि हम यहाँ पर कृषि से संबंधित पढ़ रहे हैं तो कृषि है या बागवानी है या उद्यानिकी है या मत्स्य पालन है, राइट। तो कृषि, बागवानी, फल उत्पादन, फूल उत्पादन इत्यादि से संबंधित जो सभी महत्वपूर्ण क्रियाएं होती हैं ये मुख्य रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में संपन्न की जाती है। और ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि उत्पादों का उत्पादन तो भरपूर होता है, लेकिन कृषि क्षेत्र में विपणन के लिए बाजार नहीं होते हैं और उन बाजारों, वहाँ पर बाजार नहीं होने की वजह से इन सभी उत्पादों को कहाँ तक विपणन के लिए बाजार में लाया जाता है, जिसके लिए परिवहन या परिवहन ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी होना बहुत ही ज़रूरी है। अब इसमें समस्या क्या जाती है कि ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों से जो जोड़ने वाली सड़कें हैं, पहली चीज़ तो ये कि अधिकांश गांवों की जो है सड़कें जो है वो है ही नहीं। कुल मिलाकर अगर हम घटते हुए क्रम में देखें तो मध्य प्रदेश के केवल जो है कुछ गांव शहरों से जुड़े हुए हैं, तो कुछ गांव जो है वो शहरों से जुड़े हुए हैं। दूसरा, जो गांव शहरों से जुड़े हुए हैं वहाँ की जो है सड़कें बहुत ही ख़राब हालत में हैं, अर्थात जब हम ट्रांसपोर्ट करते हैं तो फल सब्जियां जो हैं, दूध है, वो आधे से ज़्यादा टूट फूट तो जो है वो गड्ढों की वजह से हो जाती है। और तीसरी चीज़ ये है कि कुछ जो गांव हैं वो बारह मासी सड़कों से नहीं जुड़े हैं, अर्थात बरसात में कीचड़ हो जाती है तो ट्रांसपोर्टेशन की जो है फैसिलिटी ही हो जाती है। तो कुछ गांव जुड़े हैं, कुछ गांव की सड़कें खस्ता हालत में हैं और कुछ गांव में जो है बारहमासी सड़कें ही नहीं हैं। इसके साथ ही जो दूर दराज के जो क्षेत्र हैं वहाँ पर सड़कों की व्यवस्था नहीं है या सड़कों पर जो है वो लाइटिंग की जो है व्यवस्था नहीं है, या फिर हम ये कहें कि गांव को ब्लॉक लेवल से जोड़ने के लिए भी ग्रामीण स्तर पर जो है सड़क ही नहीं है या बहुत ही ज़्यादा क्या है खस्ता खाल है, राइट। इसके साथ ही जो राज्य स्तरीय जो सड़कें हैं वो भी निर्मित तो हो गई हैं, लेकिन वो दो से तीन सालों में क्या है, ख़राब हो जाती हैं। और कुल मिलाकर आपको बहुत अच्छे से पता है हमारे मध्य प्रदेश की सड़कों की क्या हालत है। इसके साथ ही परिवहन, अगर सड़कें भी हैं तो वहाँ पर फिर जो है उतने ज़्यादा व्हीकल्स नहीं है, कुल मिलाकर ट्रक की संख्या कमी है, राइट। तो पर्याप्त ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, पहली चीज़ तो सड़कें ही नहीं है, दूसरी चीज़ प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, और ट्रांसपोर्टेशन हो भी तो जो एक तरीके से वातानुकूलित, जहाँ पर दूध है, मछलियाँ हैं, फूल हैं, सब्जियाँ हैं, उनको एक जगह से दूसरे जगह तक ले जा पाएँ, राइट, वो वातानुकूलित जो है वो स्टोरेज नहीं है, या वातानु वातानुकूलित जो है वो ट्रांसपोर्टेशन नहीं है। इसके साथ ही हिलने डुलने से ख़राब हो जाती हैं, राइट। और सड़कों का जो है वो ग्रामीण क्षेत्रों में या जहाँ पर ये जो सभी एक्टिविटीज़ परफॉर्म होती हैं वहाँ पर क्या है, बहुत ही ज़्यादा अभाव पाया जाता है। अब परिवहन जो है वो चाहे कृषि का विकास हो, सेवा क्षेत्र का विकास हो या फिर हॉर्टिकल्चर का विकास हो, उसका समाधान होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसको हम यहाँ पर निम्न बिंदुओं से समझ सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यह है कि मध्य प्रदेश के ग्रामीण से ग्रामीण क्षेत्र, मतलब मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्यानिकी क्षेत्र, राइट, कृषि उत्पादन जो क्षेत्र हैं, उनको बहुत ही अच्छे तरीके से सड़कों से जो है वो जोड़ना चाहिए, राइट। अर्थात जो विभिन्न साधनों के बीच संपूरकता है उसको विकसित करने के लिए एक व्यापक योजना जो है होनी चाहिए, राइट। इसके साथ ही अगर बहुत लंबी दूरी है तो वहाँ पर रेलवे का विकास होना चाहिए, राइट, 500-600 किलोमीटर। और अगर पास की जैसे बहुत अधिक दूरी है तो रेलवे, और अगर पास है जैसे गांव से शहर हो जाएगा तो उसके लिए जो है वो सड़कों का जो है निर्माण किया जाना चाहिए, राइट, सड़क परिवहन हो चाहिए, होनी चाहिए। तीसरी चीज़ ये है कि जो सड़कें निर्मित हो रही हैं, सड़कों की जो है निर्मित होने के साथ ही सड़कों पर ब्रेकर है या जो साइन बोर्ड है उनकी प्रॉपर क्या होनी चाहिए, व्यवस्था होनी चाहिए। इसके साथ ही दीर्घकालीन नियोजन की आवश्यकता है, क्योंकि सड़कें जो है हर पाँच से दस साल में उनकी मरम्मत करनी होती है। इसके साथ ही नई प्रौद्योगिकी से नई सड़कें बनानी चाहिए। सड़कों के साथ साथ जो नदी नाले हैं वहाँ पर ब्रिज भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि सड़कें बन गई लेकिन जरा सा पानी हुआ तो बाढ़ की समस्या से जो है ब्रिज ना होने की वजह से ट्रांसपोर्टेशन ही रुक गया। तो नई प्रौद्योगिकी के द्वारा ऐसी सड़कें बनानी चाहिए जो हर मौसम के क्या हो, अनुकूल हो, राइट। और जिन क्षेत्रों में नदियां अधिक हैं वहाँ पर जो है वाटर ट्रांसपोर्टेशन राइट। या नदी परिवहन को जो है सुलभ बनाना चाहिए, क्योंकि जो है वाटर ट्रांसपोर्टेशन से फ्यूल की भी बचत होती है और बड़े लेवल पर सड़कों का विस्तार करना चाहिए। इसके साथ ही परिवहन में जो पैकेजेस होते हैं, मान लीजिए कोई फूड प्रोडक्ट्स है, उसको जब चढ़ाया जाता है या उतारा जाता है तो कई बार अच्छे से नहीं करते तो उससे भी घाटा होता है। इसीलिए जो पैकेज हैं उनको ट्रालियों की मदद से, रोलर, राइट, ट्रक की मदद से या उपयुक्त उपकरणों की वजह से ही उनको चढ़ाना चाहिए और उतारना चाहिए। तो ये थी परिवहन से संबंधित महत्वपूर्ण समस्याएं एवं चुनौतियाँ। अगले लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।